जे गोपायाद आए एक कर्था आप लोगों सुनाओंगा इसका आनंद लिए जिन्दगी में आनंद ही आनंद है पर जहां द्वन्द है वहीं फंद है पर जहां द्वन्द है वहीं फंद है बेद नहीं अभेद है जानते नहीं खेद है अनंत है अपार है आनंद का कंद है जिन्दगी में आनंद ही आनंद है पर जहां द्वन्द है वहीं फंद है जिन्दगी में आनंद ही आनंद है पर जहां द्वन्द है वहीं फंद है बेद नहीं अभेद है जानते नहीं खेद है अनंत है अपार है आनंद का कंद है जिन्दगी में आनंद ही आनंद है पर जहां द्वन्द है वही है वही है वही है जिदर देखो उदर वही है पंचियों में पंची वो फूलों में मकरंद है जिन्दगी में आनंद ही आनंद है पंचियों में पंची और फूलों में मकरंद है जिन्दगी में आनंद ही आनंद है पर जहां द्वन्द है वही है अद्वैत है अच्चुत है अनादी है अद्वुत है संपुटों में संपुट और चंदों में चंद है जिन्दगी में आनंद ही आनंद है पर जहां द्वन्द है वहां पंद है अनंत रूप है वही राजा वही भूप है उसका ही संसार है वही संसार है आकाश में शब्द है प्रत्वी में गंद है जिन्दगी में आनंद ही आनंद है पर जहां द्वन्द है वहां पंद है वह एक ही अनेक है उसी का उल्लेक है हजारों नाम है उसके ही नाम है वही वस्देव है वही बाबा नंद है जिन्दगी में आनंद ही आनंद है पर जहां द्वंद है वही पंद है मंदिर मस्जिद गुर्दवारों में उसी की पूजा है मंदिर मस्जिद गुर्दवारों में उसी की पूजा है चर्च वालों का वही है नाकी कोई दूजा है उसी के नूर है कोई आम है कोई अरंद है जिन्दगी में आनंद ही आनंद है पर जहां द्वंद है वही पंद है वही कण रज है वही चाम सितारे सूरज है वही कण रज है उसके सिवा कुछ भी नहीं वही घोड़ा वही गज है वही ब्रह्मांड है वही अंड पिंड है जिन्दगी में आनंदी आनंद है परजा द्वंद है वही फंद है पवित्र है इत्र है पवित्र है इत्र है प्रकाश है विलाश है इश्वर है परमिश्वर है मालिक है दास है कण है त्रिन है अखंड है खंड है जिन्दगी में आनंद ही आनंद है पर जहां गंद है वहां फंद है साम है दाम है दंड है भेद है गीता कुरान बाइबल है भेद है जो इसे जानता है वही बुलंद है जिन्दगे में आनंद ही आनंद है पर्जा बंद है वही पंद है वही नील कावेरी गंगा सागर है वही नटकट है नटनागर है फकीरा वही बाहर आजाद है भीतर बंद है जिन्दगी में आनंद ही आनंद है वही फंद है जिन्दगी में आनंद ही आनंद है वही फंद है जैगोपान यह कविता थी आप लोगों को सुना दी और मैं प्रभु से आशा करता हूँ कि आप सब लोग बगवान के प्रेमी बने बगवान को याद करें बगवान को याद करने से हमारे जिवने प्रकाश आनंद ही आनंद आता है लेकिन भवान को भूल जाने से हमारे इर्दे में आखों के आगे हमारे जीवन में अंधेर आए अंधेरा चा जाता है सो अच्छा नहीं इसलिए उस परमेश्वर को किसी भी रूप से अरूप से नाम से अनाम से सत्त से सत्कर्म से तप से यग से दर्म से योग से, साधना से, भक्ती से, ज्यान से, किसी भी रूप से उन्हें बुलायनी, इसमन रखने, रखे अपनी जीवन में और जिन्दी को जीने की एक कला सीखे, वो कला है प्रेम, प्रेम कला, एक ऐसी कला, जिसके बिना नहीं किसी का भला, प्रेम बाटती चलो, जैगोपार, समय हो गया है, मुझे दूसरी सवा में भी जाना है, इसलिए मैं आप लोगों से आग्या चाता हूँ, विदा लेता हूँ, जैगोपार, फिर शीकरी, आप लोगों एक समक्ष उपस्ते दुर्याओंगा, जैगोपार.